Welcome to our channel Crypto Minders. आपने काफ़ी जगह पढ़ा और सुना होगा बीपल की एक digital art NFT 69 million dollar में बिकी, जो दुनिया की सबसे एक्सपेंसिव nft है। इसके अलावा भी जैक डोर्सी जो ट्विटर के सीईओ थे, उनका भी फर्स्ट ट्वीट 2.9 मिलियन डॉलर में सेल हुआ। आजकल डिजिटल स्पेस में nft का बहुत क्रेज है और इंडिया में भी NFTs का क्रेज बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। और अभी तो NFTs वर्ल्ड में cryptocurrency से भी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। गूगल ट्रेंड के डाटा को देखें तो nft ने crypto को पीछे छोड़ दिया है। इस बात से आप समझ सकते हो nft बस कुछ कंट्रीज में नहीं बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड ट्रेंडिंग में है, क्योंकि इसमें cryptocurrency, virtual reality and social media तीनों के साथ लिंक है और वर्ल्ड के प्रोमिनेंट लोग nft को बाय करने में लगे हुए हैं। nft एक डिजिटल एसेट है जिसे आप टच नहीं कर सकते हो और आप नॉर्मली ऑनलाइन सर्च करके भी देख सकते हो। और क्यों लोग करोड़ों रुपए स्पेंड कर रहे हैं NFTs को बाय करने के लिए, आज की इस वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले बात करते हैं what is NFT। NFT क्या है? nft यानी non fungible token एक तरह का डिजिटल एसेट और डाटा होता है जो blockchain पर रिकॉर्ड होता है। With the help of NFT आप डिजिटल स्पेस में किसी पेंटिंग, पोस्टर, ऑडियो और वीडियो को ट्रेड कर सकते हो फंजिबल आइटम की तरह। इसके बदले में आपको डिजिटल टोकन मिलते हैं जिन्हें nft कहा जाता है। nft को आप नेक्स्ट जनरेशन के ऑक्शन की तरह समझ सकते हो। कोई आर्टवर्क या कोई ऐसी आइटम जिसकी कोई डुप्लीकेट कॉपी ना हो, उसे nft करके लोग पैसे कमाते हैं। कोई भी क्रिएटिव पर्सन अपनी आर्ट एंड स्किल को मोनेटाइज करके सेल कर सकता है। डिजिटल एसेट्स और NFTs को cryptocurrency के जरिए बाय और सेल किया जाता है, क्योंकि इनका इंक्रिप्शन भी वैसे ही सॉफ्टवेयर के साथ होता है। एंड फर्स्ट टाइम 2014 में nft डिजिटल स्पेस में एंट्री हुई। Right now NFTs are one of the fastest growing sector है इन द crypto इंडस्ट्री। अब बात करते हैं nft यूनिक क्यों है एंड क्यों ये स्पेशल है, जिसकी वजह से मैसिव इन्वेस्टमेंट NFTs में हो रही है। कोई भी आर्ट और आइटम अगर डिजिटल है और इंटरनेट पर अवेलेबल है तो कोई भी उसकी डुप्लीकेट कॉपीज बना सकता है। बट nft यूनिक होते हैं क्योंकि उनका एक यूनिक आईडी कोड होता है। लाइक जैसे हमारे फिंगरप्रिंट कभी किसी और के साथ मैच नहीं करते, वैसे ही टू nft कभी मैच नहीं कर सकती। हर एक nft की यूनिक आईडी होती है जिससे पायरेसी एंड फ्रॉड होने की टेंशन कम हो जाती है। इसके साथ साथ जब कोई nft खरीदता है या बाय करता है उसे blockchain टेक्नोलॉजी से लेस सेफ सर्टिफिकेट भी मिलता है। इस वजह से nft बहुत यूनिक एंड स्पेशल बन जाती है। अब बात करते हैं nft काम कैसे करती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, nft blockchain पर स्टोर होती है, like Ethereum, Binance, Tron, Wax and many other blockchain, जहां पर nft को बनाकर बाय सेल किया जाता है। बट ethereum फर्स्ट ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को बनाया और जिसके ऊपर सबसे फर्स्ट nft crypto किटीज को क्रिएट किया गया। और अब मोस्टली सभी प्रोजेक्ट ethereum पर ही क्रिएट किए जाते हैं।
इंटरनेट पर हम मोस्टली सभी आइटम को यूज़ कर सकते हैं फ्री में, like image, video, music etcetera. But जब आर्ट को हम nft की तरह क्रिएट करते हैं तो हर कोई उसका यूज़ नहीं कर सकता है, क्योंकि nft को टोकनाइज करके एक डिजिटल सर्टिफिकेट बना दिया जाता है जिसको blockchain पर स्टोर करके रखा जा सकता है। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि जब किसी nft को आगे सेल किया जाता है तो उस nft को बनाने वाले को उसमें से कुछ परसेंटेज शेयर मिलता रहेगा एज अ रॉयल्टी की तरह। अब बात करते हैं आप कैसे nft बनाकर सेल कर सकते हो। nft की सबसे अच्छी बात यह है कि इसे कोई भी बना सकता है। आपको कोई आर्ट आती है तभी आप सेल कर पाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं है nft में। बस nft दूसरी nft से अलग होनी चाहिए। अगर आप इंटरनेट से कोई फोटो या वीडियो या कुछ और डिजिटल एसेट को सेल करोगे तो कोई उसे बाय नहीं करने वाला। nft का मतलब ही होता है यूनिक। आप अपनी खुद की फोटो, सॉन्ग, वीडियो किसी को भी nft में कन्वर्ट करके सेल कर सकते हो। उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि आप किस blockchain पर उस nft को रखना चाहते हो। ethereum, Binance Smart Chain, Polkadot जैसी किसी भी blockchain को चूज कर सकते हो nft को स्टोर करने के लिए। जैसा कि मैंने आपको बताया, मोस्टली NFTs को ethereum blockchain पर स्टोर और ट्रेड किया जाता है, तो आप भी ethereum प्लेटफॉर्म को चूज करिए लाइक रेरिबल nft मार्केट प्लेस। और इसके लिए आपको कुछ ethereum बाय करना पड़ेगा, क्योंकि आपको ethereum नेटवर्क यूज़ करने के लिए फीस पे करनी होती है, जिसको हम ethereum के थ्रू पे करेंगे। और जब आप अपनी digital art को लिस्ट करेंगे तो आपको उसके लिए कुछ गैस फीस देनी पड़ती है, जिसको सिंपली कहे तो आपको अपनी आर्ट को लिस्ट करने के लिए फीस देनी पड़ेगी मार्केट प्लेस को। इसलिए जिस भी आर्ट को आप चूज़ करो तो बहुत सोच समझ कर चूज़ करें, जिस पर आपको कॉन्फिडेंस हो कि कोई ना कोई डेफिनेटली आपकी एसेट को बाय कर लेगा, क्योंकि ethereum के नेटवर्क पर गैस फीस बहुत एक्सपेंसिव है। आप जिस किसी नेटवर्क को चूज़ करें, फर्स्ट आप ये ज़रूर चेक करें कि वो किस blockchain को Support करती है, लाइक रेरिबल, सुपर रेयर, जो ethereum blockchain को Support करते हैं। उसके साथ आपको एक डिजिटल वॉलेट की जरूरत पड़ेगी लाइक मेटामास्क। आप इसका यूज़ कर सकते हैं ट्रांजैक्शन करने में, क्योंकि सभी ट्रांजैक्शन इसके थ्रू ही प्रोसेस होगी और आपके ethereum भी इसी पर स्टोर होंगे। ये यूज़ करने में बहुत ईजी एंड सिंपल है। अब बात करते हैं nft एंड cryptocurrency में डिफरेंस क्या है। वैसे तो nft भी cryptocurrency की तरह blockchain पर वर्क करती है, बट cryptocurrency फिंजिबल है। मींस cryptocurrency को हम एक्सचेंज कर सकते हैं लाइक वन bitcoin के बदले में वन bitcoin को, या फिर आप कोई और crypto भी बाय कर सकते हो। बट nft non fungible है। एक nft के बदले में दूसरी nft नहीं बाय कर सकते हो आप, क्योंकि दोनों की अलग पहचान है और दोनों ही एक दूसरे से बहुत डिफरेंट होगी। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको nft के बारे में सब समझ आ गया होगा। nft क्या है, कैसे काम करती है, कैसे आप nft बनाकर मार्केट प्लेस में सेल कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, और nft या crypto से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।